Hello everyone, welcome back to my channel and thanks for watching this video. तो आज मैं इस वीडियो में आपको ट्विन नीडल का यूज़ करके बताऊंगी कि कैसे इसका यूज़ होता है और कैसे ये मशीन में अटैच की जाती है। तो ये मैंने जो है ऑनलाइन परचेज़ की थी ये ट्विन नीडल्स, और अगर आपको उसे परचेज़ करना हो तो मैं लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। आपकी कोई भी मशीन हो, singer, usha, जिगजैग, कोई सी मशीन है, आप उस मशीन में इसको अटैच कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से ये बॉक्स छोटा सा, इसमें ट्विन नीडल्स का सेट आता है और ये भी ट्विन नीडल्स हैं। ये जब मैंने मशीन परचेज़ की थी तब ये मुझे मशीन के साथ मिली थी। और आपकी मशीन के साथ अगर ये ट्विन नीडल्स नहीं आती हैं तो आप ऑनलाइन परचेस इसे कर सकते हैं। ऑनलाइन ये आराम से मिल जाती है। छोटे से बॉक्स में ये थ्री नीडल्स हैं। तो ये कुछ इस तरीके से ये नीडल आपको दिखाई देंगी। तो उनकी क्वालिटी भी अच्छी है, ऐसा नहीं है, बस आपको लगाने से पहले थोड़ी सावधानी बरतनी होगी। तो ये फर्स्ट नंबर पे आप जो देख रहे हैं ये है थ्री एम एम की, और जो सेकंड नंबर पर है वो है टू एम एम की, और जो थर्ड नंबर पर है वो है थ्री एम एम की। तो इसमें एम एम का जो है डिफरेंस होता है नीडल्स में, देखने में सब एक जैसी होंगी, बस जो आप बीच में गैप देख रहे हैं ना, बस वही गैप होता है इनमें। तो और जब मैं ये एम्ब्रॉयडरी करेंगे हम, तो हम जिगजैग फुट का यूज़ करेंगे या ओपन टू फुट का यूज़ करेंगे, क्योंकि ये ट्विन नीडल्स होती हैं, इनमें जब हम एम्ब्रॉयडरी करते हैं तो थोड़ा स्पेस ज़्यादा हमें लेना होता है, तो हम ज़्यादातर यूज़ करेंगे ओपन टू फुट का, जिसमें हमारी नीडल ब्रेक भी नहीं होती है और एम्ब्रॉयडरी भी हमें क्लियर नज़र आती है हम लोग करते हैं। तो अभी मैं आपको टू एम एम की नीडल का जो है वो यूज़ करके दिखाऊंगी। तो चलिए देख लेते हैं किस तरीके से इसको मशीन में अटैच करना है। तो यहाँ मैं थ्री टाइप्स के अलग कलर लेके, थ्रेड के अलग अलग कलर लिए हैं मैंने। तीनों अलग अलग कलर मैंने इसलिए लिए हैं ताकि आपको क्लियर समझ में आए कि अलग अलग कलर करने पर एम्ब्रॉयडरी कैसी लगती है इस नीडल से, जब हम टू नीडल का यूज़ करते हैं। तो दो जो थ्रेड है मैं ऊपर नीडल में डालूंगी और और एक में है ना बॉबिन में फिल कर लूँगी। तो हमें क्या करना है, जब हम थ्रेड इसमें अटैच करेंगे तो एक थ्रेड स्पूल तो हमारे मशीन में अटैच होता है और एक हमें एक्स्ट्रा में मिलता है हमारे मशीन के साथ में, तो हमें एक स्पूल वो लगाना होगा दूसरे थ्रेड रोल के लिए। चलिए जो बॉबिन है हम उसे फिल कर लेते हैं। देखिए मैंने बॉबिन जो है वो फिल कर ली है येलो कलर से, और जो कलर है पिंक और ग्रीन ये मैं ऊपर मशीन में लगाऊंगी। तो चलिए इन्हें डाल लेते हैं मशीन में, किस तरीके से डालना होगा हमें। तो सबसे पहले हमें जो हमारे मशीन में अटैच है स्पूल, एक थ्रेड तो मैं उसमें डाल लूँगी, और थ्रेड स्पूल का जो स्टॉपर है मैं, मैं उसमें वो लगा देती हूँ। और सेकंड जो स्पूल है जहाँ से हम बॉबिन फिल करते हैं ना, उसके ऊपर मैंने ये लगा दिया है। तो ये सेकंड हमारा थ्रेड डालने के लिए सेकंड स्पूल रेडी है। तो इसमें हम जो सेकंड नंबर का थ्रेड है जो हमें कलर लिया है हमने वो भी डाल लिया है। दोनों थ्रेड रोल मैंने थ्रेड स्पूल में डाल दिए हैं और दोनों के थ्रेड जो हमें निकाल लेने हैं उनके रोल में से, और एक साथ ही हमें इन्हें पकड़ना है, एक साथ ही इसे मशीन के लॉक में हमें डालना है। तो देखिए जो हमारा सबसे पहला लॉक होता है मशीन का, सबसे पहले वहाँ डालेंगे हम। ऐसी डबल पकड़े हुए हमें दोनों ही थ्रेड को जो है एक साथ डालना है। और यहाँ से डालते हुए यू टर्न लेते हुए यहाँ पर भी एक लॉक होता है, हमें उसके अंदर डालना है थ्रेड को। फिर नीचे ले आने के बाद देखिए हमें क्या करना है। अब हमें जो हमारी नीडल है तो सबसे पहले हमें नीडल चेंज कर लेनी है हमें यहाँ से। तो नीडल चेंज करने के लिए देखिए जो हमारा ऊपर की साइड स्क्रू था मैं उसको ओपन कर लेती हूँ। वहाँ से क्या है हमारी नीडल आराम से रिमूव हो जाती है। तो देखिए मैंने ये जो हमारी सिंगल नीडल थी मैंने रिमूव कर ली है। अब इसमें हमें ट्विन नीडल का लगाऊंगी। तो ट्विन नीडल लगाने का तरीका क्या है, जो फ्लैट वाला पोर्शन होता है वो हमें मशीन के अंदर रखना होता है और जो उभरा हुआ पोर्शन होता है ना तो वो हमें मशीन के बाहर की साइड रखना होता है। ये वाला देख रहा हो आप, जो फ्लैट है बिल्कुल वो मशीन के अंदर की साइड रखना है हमें। तो कुछ इस तरीके से मशीन को हम सेट करते हुए उसके अंदर नीडल मैंने लगा दी है। देखिए इस तरीके से नीडल मैंने अटैच कर लिया है मशीन में। इसको थोड़ा टाइट कर देंगे। नीडल थोड़ा आप सावधानी से लगाइएगा, थोड़ी सी भी टेढ़ी वगैरह हुई अगर नीडल तो ब्रेक भी हो सकती है। अब हमें नीडल के अंदर थ्रेड जो है अपना, ये मैंने फुट भी अटैच कर लिया है। जो जिगजैग फुट है मैं अभी वही यूज़ कर, करूँगी इसके ऊपर, और ये मेरा प्लास्टिक बेस पर है। बाद में मैं आपको ओपन टू फुट का भी यूज़ करके दिखाऊंगी इसके ऊपर, क्योंकि अभी मैं टू एम एम की यूज़ कर रही हूँ। जब थ्री एम एम की यूज़ करूँगी तो मैं आपको ओपन टू फुट के साथ करके दिखाऊँगी। तो हमें नीडल में डालना है थ्रेड। नीडल में थ्रेड डालने का एक तरीका ये भी है कि मेरे पास ये ऑटोमेटिक नीडल थ्रेडर है मशीन में, इससे भी आप थ्रेड डाल सकते हैं, बट ये डबल नीडल है तो इसमें इससे इसमें थ्रेड नहीं डलेगा। हमें नॉर्मली अपने हाथ से ही डालना होगा थ्रेड। जैसे हम डालते हैं नॉर्मली, तो हम इसी मशीन में दोनों में मैं नीडल में थ्रेड डाल लिया है। देखिए डल चुका है। और थ्रेड डालने के बाद हमें जो है यहाँ से चेक कर लेना है जो हमारी मशीन है। हम कोई भी स्टिचेस करें यहाँ से हमें लेंथ और ब्रेड्थ दोनों ही चेक करनी है। पहले जो हमारा हैंड व्हील होता है ना उससे चेक कर लेना है। आप जिन्हें जो भी एम्ब्रॉयडरी सेलेक्ट की है उससे चेक कर लेना है आपको हैंड व्हील को मूव करते हुए कि आपकी नीडल फुट से टकरा तो नहीं रही है। तो देखिए मैंने फ़ोर नंबर की जो स्टिच है वो सिलेक्ट करी है। अभी मैं आपको जिगजैग करके दिखा रही हूँ उसके ऊपर, उससे आपको क्लियर ही समझ में आएगा कि ट्विन नीडल से वर्क होता कैसे है।
तो देखिए मैंने फैब्रिक पे कुछ लाइन ड्रॉ कर रखी है, जिसकी वजह से आपको एम्ब्रॉयडरी में क्या है, थोड़ा हल्का सा लाइनिंग वगैरह कर लेनी चाहिए ताकि हम जो भी एम्ब्रॉयडरी कर रहे हैं तो प्रॉपर तरीके से हो एक लाइन में। यहाँ पे मैंने फोर नंबर की जो स्टिच सेलेक्ट की है उसकी मैंने लेंथ रखी है वन पॉइंट फोर और जो विड्थ है बीच मेरी पूरी एम्ब्रॉयडरी वो है थ्री पॉइंट फोर। देखिए पहले मैंने अपना जो हैंड व्हील था मेरे मशीन का, मैंने उसे थोड़ा सा घुमा के देखा था कि नीडल टकरा तो नहीं रही है। उसके बाद ही मैंने जो फुट कंट्रोल है ना उसमें रेस दी है, इसकी स्पीड बढ़ाई है। जब मैंने पहले देख लिया कि मेरी नीडल कहीं ब्रेक तो नहीं हो रही है। आप हमेशा इस बात का ध्यान रखिए कि नीडल को पहले चेक कर लीजिए हैंड व्हील को मूव करके कि आपकी नीडल कहीं से भी फुट में टकरा तो नहीं है। देखिए कितनी खूबसूरत ये एम्ब्रॉयडरी हुई है टू कलर से, एक साथ आप टू कलर यूज़ कर सकते हैं और बहुत ही खूबसूरत अपना फैब्रिक पे इसका डिज़ाइनिंग दे सकते हैं। तो देखिए कितने फिनिशिंग तरीके से इसका एम्ब्रॉयडरी हुई है। और मैंने प्लास्टिक बेस का जो है फुट वो यूज़ किया हुआ है अभी। तो देखिए किस तरीके से हमारी दिखाई दे रही है, बहुत प्यारी और बहुत ही सुंदर लग रही है देखने में ये। और बैक साइड से देखिए कुछ इस तरीके से इसका पैटर्न आपको दिखाई देगा। अब मैं आपको एक और एम्ब्रॉयडरी करके दिखाती हूँ इसके ऊपर, आपको थोड़ा सा और लुक समझ में आएगा। तो अब मैं सिलेक्ट कर लेती हूँ एम्ब्रॉयडरी को। देखिए एम्ब्रॉयडरी कितनी खूबसूरत लग रही है देखने में। टू कलर्स हैं जो मैंने लिए हैं, एक ग्रीन है और एक पिंक है। दोनों ही कलर बहुत प्यारे लग रहे हैं और एम्ब्रॉयडरी भी होने पर बहुत प्यारी लग रही है। तो देखिए मैंने अब यहाँ पर एलेवन नंबर की जो स्टिच है वो सिलेक्ट कर ली है और जो लेंथ है वो टू पॉइंट ज़ीरो है। विड्थ देखिए यहाँ पे ज़ीरो दिखा रहा है, जो एम्ब्रॉयडरी विड्थ है ना वो बिल्कुल ज़ीरो है। तो मैंने अभी यहाँ पर वही रखी हुई है। पहले हैंड जो हमारा हैंड व्हील है ना, मैं उसको मूव करके देख लूँगी ये नीडल हमारी जो है वो फुट से टकरा तो नहीं रही है और प्रॉपर तरीके से वो सेट है अंदर की साइड, क्योंकि ज़रा सा भी आपका अगर यहाँ से वहाँ नीडल का टकराना हुआ तो आपको तुरंत नीडल जो है वो ब्रेक हो जाएगी। तो पहले आप कोई भी एम्ब्रॉयडरी सेलेक्ट कर रहे हैं, हैंड व्हील से थोड़ा सा मूव करके देख लें अपनी नीडल पे कि वो कहीं टकरानी है, उसके बाद ही जो फुट कंट्रोल होता है उसको स्पीड दें। तो देखिए मैंने चेक कर लिया बहुत अच्छी तरीके से। अब जो है मैं मशीन का जो है मेरा फुट कंट्रोल मैं उसे रेस दूंगी। तो देखिए मैंने रेस दी इसको और ये स्पीड में स्टार्ट हो गया करना। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती हो, थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगती हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकन का बटन आता है उसे प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी ऐसी आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप सबको मिलती रहे। तो देखिए मैंने जो सेकंड नंबर की एम्ब्रॉयडरी वो करके दिखाई आपको, कितना प्यारा लुक लग रहा है इसका। ऊपर की साइड जो है वो ग्रीन आया है और जो नीचे की साइड है वो पिंक कलर है। बहुत ही प्यारा, बहुत ही खूबसूरत लुक लग रहा है। ट्विन नीडल का यूज़ करने का फ़ायदा ये है, देखिए बैक से इस कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा।
कि ट्विन नीडल का जो यूज़ करने का फ़ायदा क्या है कि एक तो हमारी बचत होती है टाइम की, क्योंकि एक बार में ही ये डबल टाइप की डबल कलर से एम्ब्रॉयडरी कर सकता है फैब्रिक पे। और दूसरी बात क्या है कि जो एम्ब्रॉयडरी का लुक है वो भी भरा भरा इसके वजह से लगता है। आप खुद देख पा रहे होगे वीडियो में कि आपको इसका लुक कैसा लग रहा है देखने में। चलिए मैं आपको थर्ड नंबर का जो पैटर्न है वो और करके दिखाती हूँ उसके ऊपर। तो जो है मैं थर्ड नंबर की जो है फोर्टी नंबर की एम्ब्रॉयडरी आपको करके दिखा रही हूँ। लेंथ जो विड्थ है जो है मैंने बाय डिफ़ॉल्ट ही रखी है, मैंने कहीं से घटाई या बढ़ाई नहीं है, क्योंकि मैं पहले नीडल जो है ड्रॉ करके देख लिया था हैंड व्हील से, मेरी टकरा कहीं से भी नहीं रही थी नीडल जो है फुट में, तो मैंने वही जो बाय डिफ़ॉल्ट है वही इसमें इस लेंथ और विड्थ सेलेक्ट की है। देखिए कितना प्यारा कितना खूबसूरत दो कलर जो है ना एक दूसरे को इतने खूबसूरत लग रहे हैं देखने में। तो कुछ इस तरीके की आपकी एम्ब्रॉयडरी आप फैब्रिक पे कर सकते हैं। बहुत प्यारे प्यारा डिज़ाइन बनाइए आप इससे ट्विन नीडल से। आपकी जो एम्ब्रॉयडरी है उसका पैटर्न भी भरा भरा लगेगा और आपकी टाइम की भी बचत होगी इससे। तो ये तो मैंने आपको टू एम एम की जो नीडल है उसका यूज़ करके दिखाया है कि टू एम एम में कितना कैसा लुक आता है और कितना डिस्टेंस होता है हमारी एम्ब्रॉयडरी के बीच में। तो अब मैं आपको जो है वो थ्री एम एम का नीडल का यूज़ करके बताऊंगी कि थ्री एम एम की नीडल जो होती है उसमें कितना डिस्टेंस आता है एम्ब्रॉयडरी के बीच में। तो यहाँ से हमें नीडल कर लेनी है चेंज। तो यहाँ से मैं स्क्रू लूज़ करके टू एम एम की जो नीडल है वो से निकाल लूँगी और थ्री एम एम की नीडल जो है उसे फिक्स कर लूँगी। तो देखिए मैंने टू एम एम की नीडल को निकाल लिया है और थ्री एम एम की जो नीडल है वो मैं इसमें अटैच कर लेती हूँ। और लगाने का प्रोसेस वही होगा जो फ्लेट वाला पोर्शन है नीडल का, वो हमें रखना है अंदर की साइड और जो उभरा हुआ पार्ट है वो रखना है हमें बाहर की साइड। नीडल आपको हमेशा इसी तरीके से लगानी है मशीन में। और ये जो मैंने नीडल परचेज़ की थी ऑनलाइन, इसकी क्वालिटी अच्छी है, ऐसा नहीं है कि मतलब ये ब्रेक हो जाएगी आसानी से, नहीं, बस आपको थोड़ी सी सावधानी रखनी है कोई भी नीडल अटैच करने से पहले। और ये मैंने ओपन टू फुट जो है वो यूज़ किया हुआ है। ओपन टू फुट का यूज़ करने का जो वीडियो है मैं अपनी पिछली वीडियो में बता चुकी हूँ कि क्या होता है इसका यूज़। तो देखिए मैंने यहाँ पर जो नीडल है फिक्स हो चुकी है, फुट भी फिक्स कर लिया है। अब मुझे यहाँ पर एम्ब्रॉयडरी सेलेक्ट करनी है। और देखिए ये टू एम एम की जो नीडल से मैंने एम्ब्रॉयडरी की थी इसमें और उसमें थ्री एम एम की नीडल में क्या अंतर है वो मैं आपको बताऊंगी जब ये थ्री एम एम की एम्ब्रॉयडरी हो जाएगी इस पर फैब्रिक पर। इसका वर्क जो है थोड़ा अलग होगा और थ्री एम एम का वर्क जो है वो थोड़ा अलग होगा। तो यहाँ से मैंने एम्ब्रॉयडरी सेलेक्ट कर ली है, वही एम्ब्रॉयडरी जो मैंने टू एम एम से की थी वही पैटर्न मैं आपको यहाँ करके दिखाऊंगी ताकि आपको दोनों में डिस्टेंस समझ में आए। तो पहले हमें जो एम्ब्रॉयडरी है वो सिलेक्ट कर ली है फोर नंबर की, वही विड्थ और लेंथ रखी है जो मैंने पहले रखी थी।
तो देखिए मैंने सेम वही पैटर्न करके दिखाया है जो टू एम एम में करके दिखाया था। अब देखिए क्या डिस्टेंस है दोनों में। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा जो मैंने टू एम एम से एम्ब्रॉयडरी की थी तो उसका टाका जो है बिल्कुल एक दूसरे को अटैच कर रहा है, और यहाँ पे बीच में आपको थोड़ी पतली सी लाइन दिख रही हो, गैप है थोड़ा बीच में दोनों कलर में। तो यही डिस्टेंस होता है। जो टू एम एम में थोड़ा जो वर्क है कसा हुआ और भरा हुआ आएगा, और जो थ्री एम एम में है थोड़ा बीच में डिस्टेंस आएगा एम्ब्रॉयडरी के। अब मैं आपको सेकंड पैटर्न करके दिखाऊंगी जो मैंने टू एम एम से किया था, ताकि आपको और समझ में आए। तो देखिए मैंने ये सेकंड वाला जो पैटर्न है वो करके दिखाया है आपको। तो सेकंड पैटर्न में देखिए आपको यहाँ पर जो आपको दिख रहा होगा इसमें बीच में एम्ब्रॉयडरी में डिस्टेंस नहीं है, इसमें लेकिन थोड़ा सा डिस्टेंस है एम्ब्रॉयडरी के बीच में। देखिए अब मैं आपको थर्ड नंबर का जो आपको यहाँ पर दिख रहा है वो वाला पैटर्न करके दिखाऊंगी कि डिस्टेंस कैसा है उसमें, और आपको क्लियर साइन में आएगा। तो इस तरीके से आप पैटर्न टू नीडल से कर सकते हैं। आपको जो लगता है आपके फैब्रिक पे टू एम एम का, थ्री एम एम का, फोर एम एम का, आप किसी भी नीडल से वर्क कीजिए, बस थोड़ा सा बीच में एम्ब्रॉयडरी के डिस्टेंस आएगा आपके। तो देखिए यहाँ पर आपको बिल्कुल क्लियर समझ में आ रहा होगा, मैंने टू एम एम से जो वर्क किया था वो थोड़ा भरा हुआ सा और बहुत ही नज़दीक है एक दूसरे के कलर के, जो पिंक है और ग्रीन है। बट इसमें जो पिंक और ग्रीन के बीच में एक हल्की सी आपको गैप दिख रही होगी, तो जिसकी वजह से फैब्रिक भी हमारा नज़र आ रहा है। ये डिस्टेंस होता है। और अगर आप फोर एम एम की करेंगे तो फोर एम एम में थोड़ा सा और बीच में डिस्टेंस आएगा। तो इस तरीके से ये दोनों मैंने आपको डिफरेंस बता दिए हैं कि एम एम में क्या डिफरेंस होता है। और जब भी आप नीडल यूज़ करें तो हमेशा आप यहाँ पर जो आपकी ब्रेड्थ है उसे सिलेक्ट करने के बाद जो आपका मशीन का हैंड व्हील है उसको घुमाकर देख लेना है कि कहीं से आपकी नीडल फुट से टकरा तो नहीं रही है, वरना आपकी नीडल जो है वो ब्रेक हो सकती है। इसके बाद जो थ्रेड टेंशन है आपको उसे भी सिलेक्ट करना है सही से। थ्रेड का जो टेंशन है देखिए मेरा जो है वन से थोड़ा सा प्लस है, तो मैं हमेशा वन से थोड़ा सा प्लस या थोड़ा सा और ज़्यादा रखती हूँ वन एंड टू के बीच में। बट आप जब भी कोई थ्रेड ले रहे हैं, सिल्क थ्रेड है आपका, तो हमेशा यहाँ से टेंशन चेक कर लें, उसके बाद ही आप एम्ब्रॉयडरी स्टार्ट करें। सो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक और एक कमेंट ज़रूर करिएगा, और वीडियो हेल्पफुल लगे तो उसे शेयर भी ज़रूर करिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं ऐसे ही वीडियो आपके पास लाती रहूँगी और टॉपिक पर। अभी तक के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। Take care, bye bye.